दोस्तों, ये वीडियो मैं एजुकेशन के पर्पज़ से बना रहा हूँ, ना कि कहीं आप लोग जाके इसको हैक वगैरह करने की कोशिश करिएगा, नहीं तो इसके ज़िम्मेदार सिर्फ और सिर्फ आप होंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आज आप लोग को दिखाने वाला हूँ कि अगर आपके पास कोई पुराना फ़ोन है तो कैसे उसको आप CCTV camera बना सकते हैं। जय दोस्तों, उसको CCTV camera बना के अपने मोबाइल में लाइव देख सकते हैं। आप कहीं पे रहिए और वो मोबाइल कहीं पे भी है, आप इजीली उस पर देख सकते हैं और यहीं से उसे कंट्रोल कर सकते हैं। उसका फ्रंट कैमरा ऑन कर सकते हैं, बैक कैमरा ऑन कर सकते हैं और उसे लाइव देख के रिकॉर्ड भी कर सकते हैं। दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट करते हुए अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो जिस भी मोबाइल का आपको कैमरा सीसीटीवी बनाना है तो आपको एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा। एप्लीकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके बाद इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है और सबसे नीचे आप देख सकते हैं स्टार्ट सर्वर लिख के आएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। बस इतना करना है। इसके बाद जो भी परमिशन माँगता है आपको अलाउ कर देना। ये काम आप प्लीज़ अपने ही मोबाइल में करिएगा, गलत यूज़ मत करिएगा कि अपने गर्लफ्रेंड पे यूज़ करिए या किसी और पे, ये सब मत करिएगा, नहीं तो इसके ज़िम्मेदार सिर्फ आप होंगे। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपको एक एड्रेस मिल जाएगा, जो कि ये एड्रेस आपको सीधा जाके अपने दूसरे फ़ोन पे आपको टाइप करना है ब्राउज़र पे। आगे का जो आईपी लिखा है उसको छोड़ के इसके बाद जो एच करके लिखा है वही बस आपको टाइप करना है। आप अपने फ़ोन पे दूसरे फ़ोन पे भी कर सकते हैं या फिर आप अपने लैपटॉप वगैरह भी, या फिर आप अपने लैपटॉप पे भी, पीसी पे भी कर सकते हैं। सिंपली इसके बाद इसको टाइप करके बस आपको ओके कर देना है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने एकदम सेम टाइप कर दिया है और यहाँ पे देख सकते हैं जो आई पी बी फोर लिखा है इसको छोड़ के एच टी टी पी से आपको स्टार्ट करना है और लास्ट तक आपको इतना डालना है। तो मैंने यहाँ पे डाल दिया है। अब मैं इसको इंटर करता हूँ और आपको दिखाता हूँ। सीधा मैं इसका पूरा लाइव अपने सिस्टम पे देख सकता हूँ, मोबाइल मेरा चाहे जहाँ रहे। तो इस तरह से आप अपने purane phone ko CCTV camera बना के इसको यहाँ से लाइव देख सकते हैं, रिकॉर्ड कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं। तो जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। आप इजीली इसको यूज़ कर सकते हैं। कैसे यूज़ कर सकते हैं वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ऊपर देख सकते हैं यहाँ पे ब्राउज़र लिखा हुआ है, तो सिंपली आप ब्राउज़र के थ्रू जा रहे हैं इसलिए ब्राउज़र पे आपको क्लिक करना होगा, बाकी आपको कुछ भी छेड़छाड़ नहीं करना है। तो ब्राउज़र पे आप जैसे क्लिक करेंगे आपका कैमरा यहाँ पे ओपन हो जाएगा। जैसे कि देख सकते हैं मेरे फ़ोन का कैमरा यहाँ पे ओपन हो चुका है। और मैं ये भी दिखाऊंगा आप फ्रंट कैमरा भी यहीं से आप ऑन कर सकते हैं, रिकॉर्ड कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं। ऊपर यहाँ पे देख सकते हैं मैं यहाँ पे मोबाइल अपना रख दे रहा हूँ ताकि कोई दिक्कत ना हो। आप यहाँ पे देख सकते हैं सारा मेरा यहाँ पे जो मैं कर रहा हूँ मेरा मोबाइल यहाँ पे सीधा लाइव दिखा रहा है इसमें। और यहाँ पे ऊपर देख सकते हैं इसका वॉइस इनेबल आप कर देंगे तो इसकी आवाज़ भी आप सुन सकते हैं कि वहाँ पे क्या हो रहा है, क्या बातें हो रही है, वो सब कुछ आप सुन सकते हैं। ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बहुत सारे फीचर्स आपको मिल जाएंगे। यहाँ पे फुल स्क्रीन भी आप कर सकते हैं। और नीचे मैं आता हूँ, नीचे आपको इसके बहुत सारे फीचर्स हैं उसके बारे में भी आपको मैं बता देता हूँ। तो फ़ोन मैंने यहाँ पे रख दिया है और मैं नीचे जाता हूँ, नीचे आपको दिखा देता हूँ।
नीचे आने के बाद जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ से जूम और जूम आउट भी कर सकते हैं। अगर आपको कोई चीज़ दूर है, नहीं दिख रहा है तो आप यहाँ से जूम करके भी देख सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे जूम वगैरह भी कर सकते हैं, जूम आउट भी कर सकते हैं। बहुत सारे फीचर यहाँ पे आपको मिल जाएगा। और नीचे यहाँ पे देख सकते हैं कैमरा, यहाँ पे देख सकते हैं लिखा है, आप फ्रंट कैमरा भी ऑन कर सकते हैं और बैक कैमरा भी यहीं से ऑन कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल देख सकते हैं मेरा मोबाइल जो है आप अभी यहाँ पे देख सकते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं मेरा बैक कैमरा ऑन है, मैं यहीं से फ्रंट कैमरा ऑन करता हूँ। इस पर क्लिक किया और यहाँ पे देख सकते हैं फ्रंट कैमरा मेरा ऑन हो चुका फ़ोन का, ठीक है ना। इस तरह से आप फ़ोन का बैक कैमरा, फ्रंट कैमरा जब चाहें तब आप अपने दूसरे फ़ोन से कंट्रोल कर सकते हैं और यहाँ से वॉइस रिकॉर्ड भी कर सकते हैं। और ऊपर यहाँ पे देख सकते हैं अगर आपको चाहिए कि मतलब ये फुटेज, ये वीडियो आपको रिकॉर्ड करना है तो भी आप रिकॉर्ड कर सकते हैं। मतलब इस तरह से इसमें काफ़ी सारे फीचर्स हैं जो कि आप इसे बहुत ही आसानी से यूज़ कर सकते हैं, मॉनिटर कर सकते हैं और उसे पता भी नहीं चलेगा। लेकिन मैं अभी भी मैं आपसे करता हूँ ये सारे काम आप अपने मतलब CCTV कैमरा बनाने के लिए ही करिएगा, ना कि आप अपने गर्लफ्रेंड या अपने बच्चों के मोबाइल में अपडेट करके या इंस्टॉल करके ये एप्लीकेशन उसे गलत यूज़ नहीं करना है।
तो दोस्तों इस तरह से आप अपने purane phone ko CCTV camera बना के यूज़ कर सकते हैं। लेकिन मैं आप लोग से अभी भी रिकमेंड करता हूँ ये प्लीज़ इसका गलत उपयोग मत करिएगा, नहीं तो इसके ज़िम्मेदार सिर्फ और सिर्फ आप होंगे। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।